नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं instructor community की खास पेशकश भारत स्किल्स में। तो ट्रेनीज, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग भारत स्किल के ITI 2nd year के ELASTICITY के जो क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के भी, क्योंकि इसमें क्वेश्चन थोड़े अधिक हैं, तो इस वीडियो को भी दो पार्ट में करेंगे, एक इसका थ्योरेटिकल पार्ट और 170 से हम इसका करेंगे पार्ट 2, जिसमें हम इसके न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर 1 से शुरुआत करते हैं। तो आपको इस चैप्टर शुरू करने से पहले कुछ टर्म्स पता होना चाहिए। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ELASTICITY क्या होती है, हम किस बॉडी को इलास्टिक बोलते हैं, किस बॉडी को प्लास्टिक बोलते हैं, STRESS क्या होता है, ठीक है, STRESS के थोड़े टाइप्स देख लेना, और STRAIN क्या होता है, और बाकी इसमें थोड़ा मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी हो गया, और थोड़ा जो ये है ना ये अलग कर्व, ये इसे STRESS STRAIN CURVE बोलते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसका एक क्वेश्चन आपको गारंटी है मिलके रहेगा, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि इसके डेडिकेटेड इस टॉपिक के लिए वीडियो बाद में बना दूं, उसको मैं अपलोड कर दूंगा। आप उसको इसके डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ के आई बटन में देख सकते हैं। जब मैं उसको अपलोड करूंगा तो इन्फॉर्मेशन उसकी डाल दूंगा। बाकी फिलहाल के लिए आपको कुछ टॉपिक इनके बता देता हूं कि इलास्टिक सब्सटेंसेस हम किसे कहते हैं, ठीक है। सिंपल सी परिभाषा है, इलास्टिक सब्सटेंस वो सब्सटेंस होते हैं जिनको खींचने पर वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन को रीगेन कर लेते हैं। अब देखिए, जैसे कि एग्जांपल है, मेरे पास एक रबर बैंड है, ये देखिए, तो ये इस रबर बैंड को अगर इसको हम इलास्टिक क्यों कहते हैं, क्योंकि देखिए अगर अभी मैं इस रबर बैंड में फोर्स लगाना शुरू करूं, ठीक है, मैंने इसमें कुछ फोर्स अभी लगाया, अब मैं जैसे इसमें से फोर्स रिमूव करता हूं तो यह अपनी पोजीशन में वापस आ जाता है, ठीक है। ये देखिए, जैसे रबर बैंड है, मैंने इसमें फोर्स लगाया तो ये बाकी फोर्स हटाते ही ये अपनी जगह पे आ गया। तो इलास्टिक मटेरियल्स वो मटेरियल होते हैं जब उनमें जो अप्लाइड फोर्स है वो रिमूव किया जाता है तो वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाते हैं, ठीक है, उन्हें हम बोलते हैं इलास्टिक मटेरियल्स। और प्लास्टिक मटेरियल्स क्या होते हैं? प्लास्टिक मटेरियल्स वो मटेरियल्स होते हैं कि जिनमें आप फोर्स लगाएंगे, जो पोजीशन वो गेन करेंगे वो उसी पोजीशन के हो जाएंगे, ठीक है। जैसे यहां पर कोई मटेरियल है, मान लीजिए ये एक रॉड थी, ठीक है, अगर मैंने इसे यहां से यहां से खींचा और अब ये इतनी लंबाई इसकी हो गई, ठीक है, फोर्स लगाने पे। अब जब मैंने इसे फोर्स लगाना बंद किया तो ये वापस अपनी ही शेप में आ जाएगी। मगर अगर ये प्लास्टिक होती, अगर ये प्लास्टिक सब्सटेंस होता तो ये क्या होता, ये इसी पोजीशन में ही रह जाता, ठीक है। तो इलास्टिक के एग्जाम्पल क्या क्या हो गए हमारे पास, इलास्टिक सब्सटेंस के एग्जाम्पल हमारे पास हो गए स्प्रिंग हो गया, ठीक है, रबर बैंड हो गया, ये सब इलास्टिक सब्सटेंस के एग्जाम्पल हैं, ठीक है, रबर बैंड।
ठीक है, अगला अभी मैंने आपको प्लास्टिक सब्सटेंस बताई थी क्या होता है। अगला टर्म आता है STRESS और STRAIN, इसको हम क्वेश्चंस के बीच में ही समझेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 148 से, जो इसका क्वेश्चन नंबर 1 है। अब इसमें पूछा गया पहला question, which is elastic material, इनमें से इलास्टिक मटेरियल कौन सा है। तो इसमें आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि भारत इसके लिए क्वेश्चंस, तो ये क्वेश्चन ही रिपीट होने की बहुत ज्यादा संभावनाएं रहते हैं, तो आप इन्हें याद भी कर सकते हैं। तो इन सब में इलास्टिक मटेरियल होता है नायलॉन, ठीक है, याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है which is thermoplastic material, इनमें से थर्मोप्लास्टिक मटेरियल कौन सा है। इस तरह के दो क्वेश्चन है, एक होते हैं थर्मोप्लास्टिक, दूसरे होते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ठीक है, ITI लेवल में ज्यादा ऐसा कुछ आएगा नहीं, बाकी जो इनके एग्जाम्पल भारत स्किल में है आप उन्हें अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो थर्मोप्लास्टिक को हम थर्मो सॉफ्टनिंग प्लास्टिक भी बोलते हैं। थर्मो सॉफ्टनिंग प्लास्टिक क्या होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई प्लास्टिक है, उसको आपने, वो भी सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है, अब आपका मन करा कि मैं इस सॉलिड से कोई दूसरी चीज बना लेता हूं, तो आप उसको मेल्ट करके दूसरी चीज बना सकते हैं। ठीक है, तो थर्मो सॉफ्टनिंग प्लास्टिक या थर्मोप्लास्टिक वो प्लास्टिक मटेरियल्स होते हैं जो बार बार हीट करके बार बार उनका शेप बदला जा सकता है, उसको हम बोलते हैं थर्मो सॉफ्टनिंग प्लास्टिक। और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वो प्लास्टिक होते हैं जो एक बार बन गए तो बन गए, फिर उसको आप प्लास्टिक, फिर आप उसको फिर से मेल्ट करके, गर्मी देके मेल्ट करके दोबारा से कोई दूसरे शेप में नहीं ला सकते, उनको बोलते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ठीक है, तो इसमें थर-, थर्मोसॉफ्टनिंग प्लास्टिक का एग्जांपल है विनाइल पॉलीमर्स, इसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है what is the maximum percentage of stretch of its original length is allowable for elastic materials. तो इसमें पूछा है कि इलास्टिक मटेरियल्स में खुद के, जैसे मान लीजिए अभी इतना शेप है तो खुद के कितने शेप तक उसमें अलाउ होता है, कितना परसेंटेज स्ट्रेच उसमें अलाउ होता है। ठीक है, तो ये भी याद कीजिएगा, ये होता है 300%। तो इलास्टिक मटेरियल क्या होते हैं, खुद से 300% ज्यादा खींच सकते हैं। ठीक है, अगला है what is the ratio between the change in dimension to its original dimension of the substance. अब देखिए STRESS और STRAIN की बात कर रहे थे, आ गया। देखिए STRESS क्या होता है, STRESS सीधे सीधे होता है फोर्स अपॉन एरिया। ठीक है, थोड़ा आपको समझा देता हूँ STRESS क्या होता है। देखिए ये मान लीजिए कोई रॉड है, आयरन रॉड है, ठीक है, इसको आपने यहाँ से खींचा, इसको आपने यहाँ से खींचा। अब न्यूटन का नियम भी है और वैसे भी आप सोचेंगे ये पार्टिकल से मिलके बना हुआ होगा। अब अगर आपने यहाँ से इसको एफ फोर्स से खींचा, दोनों साइड से एफ फोर्स आपने लगाया, तो देखिए तो क्या होगा, इसकी जो मटेरियल है इनमें आपस में एक फोर्स लगेगा। ठीक है, जितना इतना आप इसमें फोर्स लगाते जाएँगे उतना उतना फोर्स ये अपनी पोजीशन में रहने के लिए इसको उतना फोर्स आपस में लगाना पड़ेगा। इसके जो मॉलिक्यूल्स होंगे ये आपस में ही उतना फोर्स लगाएँगे। ठीक है, तो और इसका जो एरिया होता है, ठीक है, इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, जैसे अगर ये रेक्टेंगुलर बार है तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा रेक्टेंगल होगा। अगर ये सिलेंड्रिकल बार होती है इस तरह की तो उसका क्रॉस सेक्शनल, तो उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया आता है सर्कुलर। क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होता है कि मान लीजिए आपने इसको ठीक है, कोई रेक्टेंगुलर बार है, सब इसको ऊपर से कोई इस तरह से आपने कोई प्लेन से काटा तो जब आप उसको इधर से देखेंगे तो आपको कौन सा शेप मिलेगा। अगर आप रेक्टेंगुलर को काटेंगे तो आपको यहाँ पर एक रेक्टेंगल ही मिलेगा, अगर आप सर्कुलर काटेंगे तो सर्कुलर मिलेगा, ठीक है। न्यूमेरिकल्स में हेल्प करेगा इसलिए बता रहा हूं। तो ये होता है आपका STRESS. तो STRESS आपका होता है रीस्टोरिंग फोर्स, जो फोर्स मटेरियल खुद को रिस्टोर करने के लिए लगाएगा, रीस्टोरिंग फोर्स। और ये जो रिस्टोरिंग फोर्स होता है बाहर लगाए गए बल के बराबर ही होता है, तो इसको फोर्स भी हम जनरली बोल लेते हैं, ठीक है। तो ये होता है फोर्स अपॉन एरिया। इस बात का ध्यान रखिएगा, फिर बता रहा हूं यहाँ पर जो एरिया होता है क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है, ठीक है। ये अभी न्यूमेरिकल्स में बहुत हेल्प करेगा। तो ये होता है आपका STRESS. दूसरी चीज आती है STRAIN. STRAIN का सीधा सा फॉर्मूला होता है डी एल बाय एल। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए आपके पास कोई लेंथ थी एल, ठीक है, एल लेंथ की कोई रॉड थी। अब आपने इसमें कुछ फोर्स लगाया, इस तरह से टेंसाइल फोर्स लगाया और इसकी लेंथ बढ़ के अब हो गई इतनी, तो ये डीएल अमाउंट से यहां से यहां तक दोनों को डीएल ले ले रहा हूं, ठीक है। ये अब ये हो गया एल प्लस डीएल, इसकी नई लंबाई हो गई, ठीक है। तो STRAIN क्या कहता है, डीएल अपॉन एल। इसका मतलब कि कितनी लंबाई में परिवर्तन हुआ है। जहां भी आपको डीएल, डेल्टा एल, डीएल इस तरह से चीजें दिखेंगी तो आप समझ जाइएगा कि किसकी बात हो रही है, कि डिफरेंस की बात हो रही है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं L two minus L one की, ठीक है। तो, अ, STRAIN होती है कि परिवर्तन क्या होता है, उसकी लंबाई में हुआ परिवर्तन बट्टे ओरिजिनल लंबाई को हम STRAIN बोलते हैं, ठीक है। लंबाई में कितना परिवर्तन हुआ है और अपॉन ओरिजिनल लंबाई क्या थी, उसको हम बोलते हैं STRAIN, जिसे हिंदी में हम विकृति बोलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन था what is the ratio between the change in dimension to its original dimension. Change dimension में चेंज क्या आया है बट्टे उसकी ओरिजिनल डायमेंशन क्या थी, उसको हम बोलते हैं STRAIN, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है what is the unit of strain. Strain की हमसे यूनिट पूछी गई है। तो देखिए मैंने आपको STRAIN का फॉर्मूला क्या बताया था, STRAIN होता है डीएल बाय एल। देखिए डीएल की यूनिट क्या होगी, ये भी मीटर सेंटीमीटर कुछ भी इस तरह से ले सकते हैं। एल की यूनिट भी क्या होगी, मीटर सेंटीमीटर कुछ भी इस तरह की होगी, तो इससे कैंसिल हो जाएगा। इसलिए याद रखिएगा जो हमारी विकृति होती है, जो हमारी विकृति होती है जिसे हम STRAIN बोलते हैं, उसकी कोई भी यूनिट नहीं होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what is the ratio of change in length to original length, ठीक है। ये देखिए change in length to the original length होता तो STRAIN है। अब STRAIN के मैंने आपसे कहा था ना टाइप्स देख लीजिएगा, तो ये होता है लीनियर STRAIN, ठीक है। जैसे लीनियर STRAIN मान थोड़ा सा बता देता हूँ जल्दी से। जैसे अगर आपने इसकी सिर्फ लंबाई में परिवर्तन किया है, ठीक है, लेंथ में परिवर्तन किया है, तो उसको बोलते हैं लीनियर STRAIN. अब देखिए, अब अगर आप इसको खींचेंगे इधर से तो इसकी चौड़ाई भी तो कम होगी, होगी नहीं होगी? अगर आपने इसको इधर से खींचा और ये ऐसा हो गया तो इसकी चौड़ाई भी कम होगी। तो जो इस तरह का STRAIN होता है इसको बोलते हैं लेटरल STRAIN.
ठीक है, आपने लीनियर STRAIN लगाया, उसकी वजह से ऑटोमेटिकली कुछ STRAIN इसमें लग गया इस, इस डायरेक्शन में, इसको बोलते हैं लेटरल STRAIN. ये हो गया लेटरल STRAIN. वॉल्यूमेट्रिक STRAIN वो STRAIN होता है जो वॉल्यूम में डील करेगा। जैसे आपने इसको खींचा, जो इसके वॉल्यूम में चेंज हुआ होगा ना, डेल्टा वी बाय वी, इसको बोलते हैं वॉल्यूमेट्रिक STRAIN. अगला है POISSONS RATIO. देखिए POISSONS RATIO को हम अगला, अगला क्वेश्चन POISSON RATIO का ही है, तो उसे हम समझ लेंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है what is the ratio between lateral STRAIN and longitudinal STRAIN. देखिए ये जो परिभाषा है ना, ये POISSONS RATIO की है। देखिए POISSONS RATIO क्या होता है, ये होता है lateral STRAIN upon longitudinal STRAIN. अब देखिए, अब मान लीजिए यही लोहे की छड़ थी, ठीक है, तो बाहर से लोहे की छड़ ले लेते हैं। चलिए कहाँ पे लें, हाँ यहाँ पे जगह यहाँ पे ले लेते हैं। देखिए ये मान लीजिए कोई लोहे की छड़ थी, अब इसको आपने इधर से इधर से खींचा तो क्या हुआ, ये इस तरह से डिफॉर्म हो गई, ठीक है। अब देखिए अब इधर इस तरह से डिफॉर्म हुई तो जब ये लंबाई में खींचेगी तो चौड़ाई में दुबकेगी भी तो, तो ये जो दबना होता है ना, इस वजह से जिसमें दूसरा STRAIN यहाँ पे आ गया इस STRAIN की वजह से, इसको हम बोलते हैं लेटरल STRAIN. और जो इस, इस तरह से लेंथ में इसका लगा इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल STRAIN. तो जो इन दोनों का जो रेशियो होता है उसको बोलते हैं POISSONS RATIO, ठीक है, lateral STRAIN upon longitudinal STRAIN. अगला क्वेश्चन है which symbol is used to express change in length. अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले, क्या बोलते हैं, इन सारे सिंबल से डिनोट करते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर डी एल, ठीक है, डेल्टा एल का मतलब ये होता है L two minus L one, L two minus L one से हम चेंज इन लेंथ शो करते हैं। अगला क्वेश्चन है which one is the ratio of stress. देखिए STRESS का सिंपल सा इनने फॉर्मूला पूछा है, तो STRESS का फॉर्मूला होता है लोड या फिर फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। इसकी यूनिट क्या बनेगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर, कुछ भी बना सकते हैं एरिया के लेके, ठीक है। तो ये होगी इसका, इसका आंसर लोड अपॉन एरिया। अगला क्वेश्चन है which force acts on rivets, ठीक है। ये सारे फोर्सेस मैंने कहा था आपसे डील कर लेना, ठीक है। देखिए टेंसाइल फोर्स क्या होगा, जो लेंथ में लगेगा। मान लीजिए अगर इस तरह से कोई फोर्स लग रहा है, इस तरह से फोर्स लग रहा है, इसकी लंबाई बढ़े तो उसको बोल देंगे टेंसाइल फोर्स। अगर इस तरह से फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में कि ये पिचके, तो उसको बोलेंगे कॉम्प्रेसिव फोर्स। शेयर फोर्स में क्या होता है, एक फोर्स मैंने ऐसे लगा दिया, जैसे बीच में है ना, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगा दिया, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगा दिया कि ये बीच में से इस तरह से कटे, ठीक है, इस तरह से हो जाए। कैची होती है ना, कैची, कैची हमेशा क्या करती है, शेयर फोर्स लगाती है। देखो अगर मैं इसको ऐसे काट रहा हूं, एक, एक फोर्स में इसको इधर से लगा रहा हूं, एक फोर्स में इधर से लगा रहा हूं, तो ये बीच में से जो वाला पार्ट है ऊपर को मूव कर जाएगा और ये वाला पार्ट नीचे को मूव कर जाएगा। ये होता है शेयर फोर्स, ठीक है।
अब देखिए इसमें रिवेट्स भी बनाया गया नीचे, ऊपर इसमें पूछा है कि रिवेट में कौन सा फोर्स लगता है। तो देखिए ये रिवेट है, एक फोर्स रिवेट में इधर से खींचता है एक प्लेट, एक प्लेट इधर से खींचती है, तो क्या होगा, ये वाला पार्ट इसके इधर को जाने को चाहेगा, ये पार्ट इसका इधर को जाने को जाएगा। तो किसका एग्जाम्पल होता है, शेयर फोर्स का, ठीक है। बेंडिंग फोर्स सिंपल सा है, जैसे ही कोई रॉड है, अगर इसमें आप कोई इस तरह से फोर्स लगा दें तो इस तरह से बेंड कर जाएगा, इसको बोलते हैं बेंडिंग फोर्स। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, रिवेट्स में हमेशा शेयर फोर्स लगेगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन फिर से वही है, विच टाइप ऑफ STRESS. ये एक रिवेट है, इलेक्ट्रीशियन वाले जो होंगे उनको प्रॉब्लम होगी इस क्वेश्चन में, ये एक रिवेट है, ठीक है। तो इसमें एक फोर्स इधर से लग रहा है, एक फोर्स इधर से, किसका एग्जाम्पल है, शेयर STRESS का। What is the formula for bulk modulus. देखिए बल्क मॉड्यूलस का फॉर्मूला आपको याद करना है बस, ये होता है volumetric stress upon volumetric strain को हम बल्क मॉड्यूलस बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, which law states that within elastic limit stress is directly proportional to strain. तो ये कहा था हुक्स ने, यह है हुक्स लॉ। हुक्स लॉ कहता है विद इन इलास्टिक लिमिट, ठीक है, जो STRESS होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है STRAIN के, ठीक है। अगर इसको हम इस तरह से बोलें तो stress equals to Y into strain. Y क्या होता है, वाई या फिर कहीं कहीं पे इसको ई भी लिखा रहता है, वाई होता है यंग्स मॉड्यूलस ऑफ ELASTICITY, ठीक है, इसे बोलते हैं यंग्स मॉड्यूलस, ये होता है वाई, ठीक है, ये कांस्टेंट होता है। देखिए ये क्वेश्चन आ गए, मैं कोशिश करूंगा कि मैं इनके डेडिकेटेड वीडियो डाल दूं, और मैं कह रहा हूं ये जो फिगर है, ठीक है, इससे मान के चलिएगा कि एक ना एक क्वेश्चन आपको पक्का एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो मैं आपको पहले थोड़ा सा ऐसे बता देता हूं कि ये जो ए पॉइंट होता है इसमें, ये होता है limit of proportionality, limit of proportionality होता है। एक वीडियो आपको डेडिकेटेड इस पूरे ग्राफ में मिल जाएगी, उसमें सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल के लिए आप ये समझ सकते हैं कि ए पॉइंट जो होता है ना, जब हम किसी चीज को खींच के एक कर्व बनाया जाता है तो उसमें जो पॉइंट होता है इसको बोलते हैं लिमिट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, ठीक है। यहाँ इस पॉइंट तक हुक्स लॉ जो होता है वो फॉलो करता है, इस पॉइंट तक हुक्स लॉ फॉलो करता है, STRESS आपका प्रोपोर्शनल रहता है STRAIN के इस पॉइंट तक। इसको आप समानुपाती सीमा भी कह सकते हैं हिंदी में, ठीक है। फिर बी पॉइंट आता है, बी पॉइंट तक जो मटेरियल होता है वो इलास्टिक रहता है, इसको हम बोलते हैं इलास्टिक लिमिट, ठीक है, हिंदी में इसे बोलते हैं प्रत्यास्था सीमा। सी पॉइंट को हम बोलते हैं यील्ड पॉइंट, ठीक है, यील्ड पॉइंट। यहां पे आके जो मटेरियल होता है हमारा खिंच जाता है।
इसको बोलते हैं हम यील्ड पॉइंट, प्रभाव बिंदु हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं अल्टीमेट लोड, चरम प्रतिबल भी बोला जाता है इसे, अल्टीमेट लोड हिंदी में। और ये पॉइंट होता है हमारा फ्रैक्चर पॉइंट, यहाँ पे आके हमारा मटेरियल असल में टूट जाता है, तो इसे बोलते हैं फ्रैक्चर पॉइंट, ठीक है। त्रोटन प्रतिबल भी इसको बोला जाता है। तो उसका चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जो भी कीजिएगा, मगर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करके जाइएगा। तो what is the name of point C, तो पॉइंट सी का नेम क्या है, यील्ड पॉइंट। अगला क्वेश्चन है, what is the term used for maximum stress attained by a material before rupture. टूटने से पहले जो उसमें मैक्सिमम STRESS जो बॉडी में लगता है उसको हम बोलते हैं अल्टीमेट STRESS, नाम से ही है अल्टीमेट STRESS, ठीक है, हिंदी में इसे बोलेंगे चरम प्रतिबल। अगला क्वेश्चन है, what is the ratio between ultimate stress to the working working stress. देखिए इसे बोलते हैं सुरक्षा गुणांक, फैक्टर ऑफ सेफ्टी। देखिए फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होता है, एक रेशियो होता है किसका, ultimate stress upon working stress का, ठीक है। इसका प्राइम एग्जांपल है भारतीय रेल। देखिए भारतीय रेल में जनरल में आपने ट्रैवल जरूर किया होगा, उसमें आपने देखा होगा कि जहां पर चार लोगों की बैठने की क्षमता है वहां छह लोग बैठते हैं, जहां पर एक बंदे की बैठने की क्षमता है वहां दो तीन चार जितने लोग भी घुस जाते हैं, मगर वो चीज कभी नहीं टूटती है, ठीक है। उसका पहिया अलग हो गया, ऐसा नहीं होता है वेट से, क्योंकि कि उसकी वजह होता है फैक्टर ऑफ सेफ्टी के कारण, ठीक है। इसका क्योंकि जो इंजीनियर होते हैं वो कोई भी चीज को इतना मजबूत बनाते हैं कि उसको दुगने या फिर दुगने से लेके दस गुने तक जो उसको बाहर हैंडल करना है वो हैंडल कर सके। वर्किंग STRESS का मतलब क्या होता है, मान लीजिए कोई कुर्सी है, ठीक है, आपके वहां पे कोई कुर्सी है, कुर्सी में एक लोग बैठे हैं, चाहे दो लोग बैठने से टूट जाएगी क्या? आसानी से जो नॉर्मल कुर्सी होती है नहीं टूटती है। क्यों नहीं टूटती है? उनको डिजाइन इस तरह से किया जाता है। ये किसका रेशियो है, ultimate stress to the working stress. Working stress मान लीजिए कुर्सी एक इंसान के लिए बनाई गई है, मगर उसको डिजाइन इस तरह से किया जाता है, इसका अल्टीमेट STRESS इस तरह से रखा जाता है कि ये दो या फिर दो से ज्यादा लोगों को हैंडल कर सके। इसको हम बोलते हैं फैक्टर ऑफ सेफ्टी, सुरक्षा गुणांक, ठीक है। इसकी वैल्यू दो से दस होती है। इसका फॉर्मूला है, सीधे से याद कर लीजिए, ultimate stress upon working stress, <clears throat> चरम प्रतिबल अपॉन कार्यकारी प्रतिबल। अगला क्वेश्चन है, what is the ratio of ultimate load to area of cross section, ठीक है, ultimate load to area of cross section. ये देखिए STRESS है, लोड अपॉन एरिया, मगर अल्टीमेट लोड है तो उसको अल्टीमेट STRESS बोल देंगे। अगला क्वेश्चन में कहता है what does the point B denotes in the stress strain graph. ये STRESS STRAIN ग्राफ से देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया है, तो ये कह रहा है पॉइंट बी क्या है। पॉइंट बी मैंने आपको क्या बताया था, क्या होता है, इलास्टिक लिमिट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what is the ratio of shear stress to shear strain. इसको बोलते हैं modulus of rigidity. Shear stress upon shear strain को बोलते हैं मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी, ठीक है, जीसस को शो करते हैं। What is the ratio between stress and strain, अभी बताया था STRESS एंड STRAIN को बोलते हैं यंग्स मॉड्यूलस। ये देखिए इसको यहां भेज दीजिए तो क्या बन जाएगा, यहाँ लिखते हैं, ये बन जाएगा stress upon strain equals to Y, ठीक है, वाई होता है STRESS अपॉन STRAIN. अच्छा हाँ, which force acts on crankshaft. अब देखिए कोई भी शाफ्ट है, ठीक है, मान लीजिए क्रैंकशाफ्ट है, ठीक है, तो क्रैंकशाफ्ट में कौन सा बल लगता है। अब देखिए ये मान लीजिए इस तरह से घूम रहा है, ठीक है, तो इसको मैं क्या है इस तरह से फोर्स लगता है, एक मरोड़ टाइप का लगता है इसमें, ठीक है। मैं इसको इधर से कर रहा हूं और इधर से घूमना चाह रहा है, ठीक है, इस तरह से। तो जो इस तरह का फोर्स होता है ना, ये इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं टॉर्जनल STRESS बोलते हैं। देखिए फिर से थर्मोसेटिंग से क्वेश्चन आ गया। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वो प्लास्टिक होते हैं जो आप बार बार उनको मेल्ट करके एक बार आपने जो उनका बना दिया बना दिया, आप उसको दोबारा से मेल्ट करके दोबारा से शेप नहीं दे सकते। तो इसका एग्जाम्पल है मेलामाइन रेजिन्स। इसके बाद के जो क्वेश्चन हैं इस टॉपिक के न्यूमेरिकल पोर्शन है, तो उसको हम अपने अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।